हेलो दोस्तों, कल हमने किसकी बात की थी? हमने कॉर्डेट की क्लासिफिकेशन की बात की हुई थी। कॉर्डेट की क्लासिफिकेशन को पढ़ा हुआ था। आज हम आ, आज हम बात करेंगे कॉर्डेट को हमने लास्ट में Pisces एंड टेट्रापोडा दो सुपर क्लास में डिवाइड किया हुआ था। आज हम उस दो उन दो सुपर क्लासेस का क्या करेंगे? क्लासिफिकेशन करेंगे। उन दो सुपर क्लास में सबसे पहला जो सुपर क्लास था वो है Pisces. आज हम सबसे पहले Pisces सुपर क्लास की को क्या करेंगे? डिस्कस करेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम बात करेंगे Pisces की सुपर क्लास Pisces के आ, जो हमने पाँच सब क्लास में जो क्लासेस में डिवाइड किया हुआ था, आज हम उसकी उसकी स्टडी करें। Pisces की पाँच क्लासेस कौन कौन सी थी? तो हम कल का थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। कौन कौन सी पाँच क्लास थी? पहला था ऑस्ट्रैकोडर्मी, दूसरा था साइक्लोस्टोमाटा, तीसरा था प्लेकोडर्मी और जो थर्ड फोर्थ था वो क्या था? कॉन्ड्रिक्थीस, फिर था लास्ट था ऑस्ट्रिक्थीस। कॉन्ड्रिक्थीस और ऑस्ट्रिक्थीस एक बहुत ही इजी वे है समझने का। अगर आप समझ जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कार्टिलेजिनस फिशेस तथा बोनी फिशेस क्या होती है और क्यों इसको हम कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं और बोनी फिशेस बोलते हैं। तो जो हमारा कॉन्ड्रो है, कॉन्ड्रो वर्ड बना हुआ है, कॉन्ड्रो बना हुआ है कार्टिलेज से, मीन्स उपास्थि से बना हुआ है, इसीलिए उसको हम क्या बोलते हैं? कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं। कॉन्ड्रिक्थीस के अंतर्गत जितने भी फिशेस पाई जाती हैं उसको हम क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रे कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं। तथा ऑस्ट्रिक्थीस, ऑस्ट्रिक्थीस के अंतर्गत जितनी भी फिशेस आती हैं उनको हम बोनी फिशेस के नाम से जानते हैं। तो अब हम बात करेंगे अब हम बात करेंगे जो हमारी सबसे पहली फिश थी, आ, सबसे पहला था क्या था? ऑस्ट्रैकोडर्मी। ऑस्ट्रैकोडर्मी के अंतर्गत सारी जितनी फिशेस आती हैं एर्मॉइड फिशेस आती हैं जो कि क्या हो चुकी हैं? एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, अब अब इन्वायरमेंट में नहीं पाई जाती हैं। अब हम बात करते हैं सेकंड। सेकंड था हमारा, सेकंड नंबर क्या था हमारा? साइक्लोस्टोमाटा। साइक्लोस्टोमाटा के अंतर्गत क्या आता है? लैम्प्रे आता है, लैम्प्रे तथा लैम्प्रे आता है और हैग फिशेस आती हैं। फिर हम बात करते हैं प्लैकोडर्मी। प्लैकोडर्मी का जो स्पेशल कैरेक्टर है वो ये है कि इसमें प्लैकॉइड स्केल्स पाई जाती थी, इसको इसीलिए प्लैकोडर्मी। इसके अंतर्गत जितनी भी फिशेस आती थी उसमें प्लैकॉइड स्केल इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स था। तथा इसका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ये है कि ये फर्स्ट जा एनिमल या फर्स्ट जा वर्टिब्रेट के नाम से भी जाने जाते हैं। प्लैकोडर्मी के अंतर्गत जितनी भी फिशेस आती थी उनको हम फर्स्ट जा वर्टिब्रेट के नाम से जानते थे। इनमें सर्वप्रथम पहला क्या बोलते हैं, सर्वप्रथम जॉ देखा गया था, जबड़े देखे गए थे, इसलिए हम इनको फर्स्ट जा वर्टिब्रेट के नाम से जानते हैं। अब आप देखते भी जाइए कि इनको क्लासिफिकेशन किस टाइप से किया गया है, तो मैं आपको नीचे शो करती जा रही हूँ।
जी, हम बात करेंगे classification of super class Pisces. तो मैंने अभी जैसे कि एक्सप्लेन किया हुआ था ऑस्ट्रैकोडर्मी ऑस्ट्रैकोडर्मी के अंतर्गत सारी की सारी एक्सटेंट एनॉर्म्ड एरमॉइड फिशेस आती हैं। अब आता है साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा के अंतर्गत लैम्प्रे तथा हैक फिशेस आती हैं। और हम बात करते हैं प्लैकोडर्मी की। प्लैकोडर्मी के अंतर्गत जितनी भी फिशेस आती हैं वो एक्सटेंट हो चुकी हैं तथा इनको प्रिमिटिव जॉ फ़िश के नाम से भी जानते थे। इनमें सर्वप्रथम जॉ देखा गया था, वेल डेवलप्ड जॉ देखा गया था। अब हम बात करते हैं कॉन्ड्रिक्थीज की। कॉन्ड्रिक्थीज को हमने कॉन, जो कॉन्ड्रिक्थीज है वो कॉन्ड्रो से मिलकर बना हुआ, तो इसका मतलब ये होता है कॉन्ड्रो का मतलब होता है कार्टिलेज, कार्टिलेजिनस फिशेस मीन्स इसके अंतर्गत जितनी भी फ़िश आती हैं वो कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं, जैसे कि शार्क तथा रेस। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रैको ऑस्ट्रिक्थीज की। ऑस्ट्रिक्थीज की बात करेंगे, इसके अंतर्गत बोनी फिशेस आती हैं। ऑस्ट्रिक का मतलब होता है अस्थि से, इसलिए इसको हम बोनी फ़िश के नाम से जानते हैं। अब हम बात करेंगे अब हम बात करेंगे आ, जो हमारा ऑस्ट्रैकोडर्मी था उसकी सब क्लास का बात। ऑस्ट्रैकोडर्मी को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है। पहला नंबर है मोनो मोनोरिना, दूसरा है डिप्लोरिना। मीन्स मोनो का मतलब होता है सिंगल से, मीन्स जिनमें सिंगल नॉस्ट्रिल पाया जाता है उनको मोनोरिना बोलते हैं, तथा जो डिप्लोरिना है वो डिप्लोरिना का मतलब होता है two separate nostril openings, means इसमें दो सेपरेट नॉस्ट्रिल ओपनिंग पाई जाती है, इस, इसलिए इसको डिप्लोरिना बोलते हैं। डिप डाई का मतलब होता है दो से, मोनो का मतलब होता है सिंगल से, और रेना का मतलब होता है नॉस्ट्रिल से, इसलिए इसको सिंगल नॉस्ट्रिल तथा इसको डबल नॉस्ट्रिल वाले एनिमल के नाम से भी जानते हैं। अब हम इसकी बात करें मोनोरिना के ऑर्डर की बात करेंगे तो पहला है यूफेनेरिडा। इसके अंतर्गत जो एग्जाम्पल, इसका जो एग्जाम्पल है इसमें सिंगल जीनस ही बचा हुआ है। ये जीनस कौन सा है? जेमोइटियस, जेमाइटियस है इसका सिंगल जीनस। दूसरा हम बात करते हैं एनास्पिडा। एनास्पिडा की बात करते हैं, इसमें कौन सा है? रैंकोलेपिस, रैंकोलेपिस इसका एग्जाम्पल है। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रिया ऑस्टियो ऑस्टियो स्ट्रैली, ऑस्टियोस्ट्रैली की बात करते हैं, इसमें लैम्प्रेज, इसके अंतर्गत लैम्प्रेज आते हैं। अब हम बात करते हैं अब हम बात करते हैं डिप्लोरिना की। डिप्लोरिना के अंतर्गत दो ऑर्डर आते हैं, इसमें हेट्रोस्ट्रैकी है, दूसरा है सिलोलेपिडा है, सिलोलेपिडा आते हैं। अब हम बात करेंगे साइक्लोस्टोमेटा की। साइक्लोस्टोमेटा के अंतर्गत क्या आता है? पेट्रो साइक्लोस्टोमेटा की जो आ, इसको कितनी उसमें ऑर्डर में डिवाइड किया गया है? दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, इसकी कोई भी सब क्लासेस नहीं है। तो हम बात करेंगे पेट्रो पेट्रोमाइजोन्टी फॉर्म्स पहला इसका जो ऑर्डर है, वो पेट्रोमाइजोन्टी फॉर्म्स इसके अंतर्गत पेट्रोमाइजोन तथा ईल्स आते हैं। अब आता है मिक्सिनी फॉर्म्स एग्जाम्पल याद करने के लिए हम वही एग्जाम्पल लेते हैं जो ज़्यादा इजी हो और हमारे क्लास से क्या कर रहा ऑर्डर से क्या कर रहा हो मैच कर रहा हो। इसलिए हम वैसा ही एग्जाम्पल लेंगे जिससे हमें कन्फ्यूज़न भी नहीं होगा और हम ईजिली क्या कर सकते हैं एग्जाम्पल लिख कर आ सकते हैं। तो हम बात करेंगे अब मिक्सिनी फॉर्म की, जिसका है मिक्साइन अब हम बात करेंगे प्लैकोडर्मी प्लैकोडर्मी की। तो प्लैकोडर्मी में क्या है? इसकी जितनी स्पीसीज हैं वो प्रिमिटिव जा फिशेस के नाम से जानते हैं और इसका जो ऑर्डर है वो कौन कौन से है देख लेते हैं। एथ्रोडी एथ्रोडी एथ्रोडिरी फॉर्म्स इसका पहला ऑर्डर है एथ्रोडी फॉर्म्स दूसरा है एंटी एर्कियो एंटी आर्की फॉर्म्स जिसमें से अर्थ्रो अर्थ्रोडिरी फॉर्म्स का जो एग्जाम्पल है कोको स्टियस है। सेकंड जो हमारा है एंटी एर एंटी एर्की एर्की फॉर्म्स है जो, उसका एग्जाम्पल क्या है? बोथ्रियो बोथ्रियोलेपिस इसका एग्जाम्पल है। अब हम बात करेंगे कॉन्ड्रिक्थीस की। कॉन्ड्रिक्थीस को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है। पहला है सेलाची, दूसरा है होलोसिफेली। तो सेलाची का जो एग्जाम्पल है, इसके अंतर्गत कैसे आते हैं? सेलाकॉस अथवा सार्क सेलाकॉस सेलाची का मतलब होता है सेलाकॉस से। मीन्स इसके अंतर्गत जो एनिमल्स आते हैं, उसको हम सार्क बोलते हैं। सार्क आती है सेलाची के अंतर्गत। दूसरा है होलोसेफेली ये इसकी सब क्लास क्लासेस हैं। होलोसेफेली होलोसेफेलिस के अंतर्गत कौन सी आती है? रेड फिशेस आती हैं। अब सेलाची को हमने दो सेलाची को हमने दो ऑर्डर में डिवाइड किया हुआ है। तो पहला कौन सा है? स्क्वेलीफॉर्म्स है। <clears throat> उसी को हम क्या बोलते हैं? प्लूरोट्रीमेटा प्लूरोट्रीमेटा के नाम से भी जानते हैं। दूसरा है राजी फॉर्म्स है। राजी फॉर्म्स को हम किस नाम से जानते हैं? हाइपोट्रीमेटा हाइपोट्रीमेटा के नाम से जानते हैं। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट है हमारा लास्ट लास्ट है हम उसकी बात करेंगे ऑस्ट्रिक्थीस की बोनी फिशेस की। हमारी कॉर्टिलेजिनस फिशेस भी हो गई। कॉर्टिलेजिनस फिशेस को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है, सेलाची तथा होलोसिफेली। और सेलाची को दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, स्केलीफॉर्म्स तथा प्लूरो स्केलीफॉर्म्स को ही हम क्या बोलते हैं, प्लूरोट्रीमेटा। और दूसरा नंबर है राजीफॉर्म्स, इसको बोलते हैं हाइपोट्रीमेटा। अब हम बात करेंगे ऑस्ट्रिक्थीस की। ऑस्ट्रिक्थीस के अंतर्गत बोनी फिशेस आती हैं। बोनी फिशेस इसको दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सी है? पहला नंबर है सार्कोप्टेरिजी, दूसरा है एक्टिनोप्टेरिजी। एक्टिनोप्टेरिजी है। अब हम बात करेंगे सार्कोप्टेरिजी के एग्जाम्पल या कैरेक्टर्स की। एक दो कैरेक्टर्स देख लेते हैं। ये पॉपुलरली कार्ड फ्लैसी फ्लैसी और लो फिंड लो फिंड फिशेस के नाम से जानते हैं।
और ये एयर ब्रीथिंग फिशेस हैं के अंदर, इसके अंतर्गत एयर ब्रीथिंग फिशेस आती हैं। अब हम बात करेंगे इसकी ऑर्डर की। तो इसके अंतर्गत दो ऑर्डर आते हैं। पहला है क्रॉसोप्टेरिजी, दूसरा है डिप्नोई। क्रॉसोप्टेरिजी में पेयर्ड फिन लोबेट होते हैं, काउडल फिन तीन लोब्ड पैच थ्री लोब्ड होते हैं तथा इसमें प्री मैक्सिली एंड मैक्सिला क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। अब डिप्नोई, डिप्नोई का मतलब होता है the lung fishes से मीन्स, और इसमें टू टाइप से डबल ब्रीथिंग कैपेसिटी पाई जाती है। टू टाइप से क्या कर सकती हैं, ब्रीथ कर सकती है, means out of water, water के बाहर भी क्या कर सकती हैं, ब्रीथ करने पर कैपेबल होती हैं। वाटर के अंदर गिल्स के थ्रू करती हैं तथा वाटर के बाहर ये किसके थ्रू करती हैं, लंग्स के थ्रू ब्रीथ करती हैं, सांस लेती हैं। तो डिप्नोई की एग्जाम्पल कौन कौन सी है, इसके अंतर्गत लंग फिश आती हैं। तो डिप्नोई के हम कैरेक्टर्स की बात करेंगे तो मीडियन फिन प्रेजेंट होते हैं, प्री मैक्सिली तथा मैक्सिला एब्सेंट होते हैं, एयर ब्लैडर सिंगल और पेयर्ड लंग्स लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है और ये टू टाइप से ब्रीथ करते हैं, आउट ऑफ वाटर ब्रीथ करने में कैपेबल होते हैं। Thank.